चावल पाँच सौ रुपये किलो और राशन की दुकानों पर लंबी लंबी लाइनें। लाइट भी नहीं है क्योंकि पावर प्लांट चलाने के लिए फ्यूल खरीदने तक के पैसा सरकार के पास नहीं बचा। सिचुएशन ऐसी है कि लोग भागकर इंडिया आ रहे हैं। हमारा पड़ोसी देश, अरे वो नहीं जो आप समझ रहे हैं, हमारे और भी पड़ोसी देश हैं। श्रीलंका इन दिनों financial crisis से गुजर रहा है। माना कि पेट्रोल और गैस की बढ़ती प्राइसेस ने हमें भी कम परेशान नहीं किया हुआ है, लेकिन आपको यह जानकर सरप्राइज होगा कि करंटली अगर सबसे ज़्यादा महँगाई कहीं है तो वो है श्रीलंका में। यह कहना गलत नहीं होगा कि श्रीलंका की financial situation अब पूरी तरह से ध्वस्त हो चुकी है। वहाँ रोज़मर्रा का सामान भी आर्मी की मौजूदगी में ही बेचा जा रहा है। सवाल यह उठता है कि ऐसा हुआ क्यों? चलिए जानते हैं बैंकरप्सी की कगार पर खड़ा श्रीलंका कि इस हालत का जिम्मेदार कौन है और श्रीलंका के बुरे दिन कब से शुरू हुए। कारण एक नहीं कई हैं, लेकिन सबसे पहले कारण में गिना जा रहा है कोविड। कोविड के कारण लगातार गिरता जा रहा श्रीलंका की foreign currency reserve. Actually Sri Lanka की जीडीपी का सबसे बड़ा हिस्सा है श्रीलंका में टूरिज्म सेक्टर। हम सभी जानते हैं कि कोरोना महामारी में टूरिज्म सेक्टर की हालत काफ़ी ख़राब हो गई थी और इसका नतीजा ये हुआ कि वहाँ 2019, जहाँ 2019 में Sri Lanka foreign exchange reserve 7.5 billion dollars का था, पिछले साल जुलाई में यह गिरकर 2.8 बिलियन डॉलर्स पर आ गया। दूसरी सबसे बड़ी वजह मानी जा रही है केमिकल फर्टिलाइजर्स पर लगे बैन को। एक्चुअली 2021 में श्रीलंका की सरकार ने खेती में किसी प्रकार के केमिकल फर्टिलाइजर्स के यूज़ पर बैन लगा दिया और इसका नतीजा यह हुआ कि प्रोडक्शन बहुत तेजी से घटा और श्रीलंका में क्राइसिस हो गया। तीसरी सबसे बड़ी वजह टैक्स में की गई रिडक्शन को भी माना जा रहा है। किसी भी सरकार का इनकम का सबसे बड़ा सोर्स होता है income tax and other taxes, लेकिन 2021 में श्रीलंका की गवर्नमेंट ने आम आदमी की स्पेंडिंग कैपेसिटी को बढ़ाने के लिए टैक्सेस में काफ़ी रिडक्शन कर दिया, जिससे गवर्नमेंट की इनकम को काफ़ी नुकसान हुआ। Financial crisis और ऊपर से लोन्स। श्रीलंका का एक चैलेंज है financial crisis और दूसरा चैलेंज है रीपेमेंट ऑफ लोन्स। 2022 में श्रीलंका को 7 अरब डॉलर्स का लोन रीपेमेंट करना है। इसमें से 5 अरब डॉलर्स तो सिर्फ चाइना का ही है। यह वही चाइना है जो कभी श्रीलंका का दोस्त हुआ करता था, लेकिन अब चैलेंजिंग सिचुएशन में उसने श्रीलंका का साथ छोड़ दिया है। इंडिया और जापान का भी श्रीलंका पर काफ़ी लोन है और रही सही कसर यूक्रेन रशिया वॉर ने पूरी कर दी।
यूक्रेन एंड रशिया के बीच छिड़ी वॉर का भी Sri Lanka की financial situation पर काफ़ी असर पड़ा है। इसकी दो वजह हैं। पहली, यूक्रेन Sri Lanka में होने वाली चाय का सबसे बड़ा खरीदार है और दूसरी वजह यह कि यूक्रेन एंड रशिया से कई टूरिस्ट Sri Lanka आते हैं और ऑब्वियस है कि युद्ध के माहौल में वो बंद हो गया है। अब देखना यह है कि Sri Lanka पटरी पर से उतर चुकी इकोनॉमी को वापस ला पाता है या नहीं, और वहीं ओपोजिशन का कहना है कि गवर्नमेंट अपनी सत्ता को मजबूत करने के लिए वहां के लोगों की जान दांव पर लगा रहे हैं। धन्यवाद।